फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का Rinni's Garden में। आशा करती हूँ कि आप सभी लोग बहुत अच्छे से होंगे और अपना ख्याल रख रहे होंगे। दोस्तों, मैं हूँ अपने छोटे से गार्डन में और इस गार्डन का नज़ारा आज कुछ इस तरह का है और फ्लावरिंग हो रही है bougainvillea में, काफ़ी heavy flowering हो रही है। तो बटन रोज़ भी यहाँ पर काफ़ी अच्छे खिल रहे हैं फ्रेंड्स। और ये सब जो है ये बटन रोज़ हैं और ये येलो वाला bougainvillea है, दूसरा ये डार्क पिंक कलर में जो ये bougainvillea है दोस्तों। तो आज का टॉपिक हमारा यही है bougainvillea. और bougainvillea जो है ये एक खूबसूरत प्लांट है और मैं जो शेयर कर रही हूँ आपके साथ वो ये है कि लास्ट ईयर दोस्तों इसमें किसी भी तरह की flowering नहीं हुई थी और मैं बहुत उदास हो गई थी कि शायद मैं प्लांटर में जो है bougainvillea को नहीं उगा पा रही हूँ, लेकिन इस साल की flowering आप देख सकते हैं और इसका सीक्रेट मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ और आपको बता रही हूँ कि क्या चीज़ मैंने इसमें डाली है जिसकी वजह से ये सभी दोनों कलर के जो bougainvillea थे मेरे, उनमें बहुत ही बढ़िया flowering हो गई है। तो दोस्तों जो ये bougainvillea का प्लांट है, ये जो मेरा प्लांट है, अलग-अलग तरह के प्लांट होते हैं, तो जो ये मेरा प्लांट है ये साल में दो बार flowering करता है। और इसमें जो है, जो इसकी पिछली बार का जो टाइम था flowering का, वो उस वक्त इसने कोई flowering नहीं की, लेकिन इस बार जो है बसंत के टाइम में भी जब इसमें कोई भी ग्रोथ मुझे नज़र नहीं आई तो फिर मुझे लगा कि मैं जो हूँ इसको ठीक से नहीं कर पा रही हूँ। लेकिन उसके बाद जो है मैंने इसमें कोई एक ऐसी लिक्विड फर्टिलाइज़र डाला ट्राई करने के लिए कि देखते हैं कि ये क्या रिज़ल्ट आता है। तो जब मैंने वो फर्टिलाइज़र डाला, हफ्ते में एक बार डाला दोस्तों, तो रिज़ल्ट आप लोगों के सामने है। तो सोचा क्यों ना मैं सबके साथ शेयर करूं ताकि सभी जगह इसी तरह से सुंदर सुंदर फूल खिल सकें और सुंदर सुंदर flowering हो सके। तो आप देख सकते हैं कि flowering बहुत हैवी है और अभी ये पूरी तरह से खिले भी नहीं हैं और सिर्फ दो हफ्ते में ही मुझे पता लग गया था कि flowering हो जाएगी, क्योंकि जैसे ही मैंने दो, दो हफ्ते में एक बार खाद डाली और उसके अगले हफ्ते मैंने खाद डाली तो उसके बाद ही मुझे ग्रोथ नज़र आने लग गई थी। तो चलिए मैं शेयर करती हूँ आज का जो सीक्रेट है। तो ये दोस्तों ये देखिए, जो प्याज आलू वाले भैया होते हैं उनसे जो है मैंने कुछ तो अपने घर में तो थोड़ा बहुत ही निकल पाता है, लेकिन जो ये प्याज के छिलके हैं यही इसका सीक्रेट है और इसका ही फर्टिलाइज़र मैंने डाला है इसमें।
इसको आप कहीं से भी इसको ला सकते हैं, दुकान से भी ला सकते हैं। अगर घर में बहुत सारे प्याज हैं तो उनसे भी आप अपना जो है किचन से कर सकते हैं, लेकिन मैं जो हूँ अपने प्याज वाले भैया से इनसे लगातार उनसे लेती रहती हूँ। तो फिर इसको जो है पानी में भिगा के चार दिन तक कवर करके रख दिया मैंने, और उसके बाद चार दिन के बाद जो है फिर इसमें जो है एक टी जैसा, जैसे हम लोग गर्मियों में शरबत वगैरह पीते हैं, जो है पानी को हम अलग तरह से फ्लेवर्ड बनाते हैं अपने लिए, तो ऐसे ही प्लांट्स को भी जो है सादे पानी के अलावा कुछ ऐसे फ्लेवर्स की ज़रूरत होती है जो कि उसके लिए पौष्टिक हो, उसमें जो है न्यूट्रिएंट्स हों, उसके माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हों, पोटेशियम वगैरह, ये सब चीज़ें जो भी चीज़ें प्लांट को चाहिए होती हैं। तो जो ये प्याज का पौधा है, ये कई तरह की ज़रूरतें, प्याज का जो ये छिलका है दोस्तों, ये कई ज़रूरतें पूरी करता है। तो उसको चार दिन तक पानी में भिगा के कवर करके रख देंगे और उसके बाद हफ्ते में एक बार हम जो है पानी के साथ इसका प्याज और पानी का फोर वन रेशो फोर का रेशो बना लेंगे। मतलब वन पार्ट जो है ये प्याज का लिक्विड, प्याज के छिलकों का लिक्विड और फोर पार्ट जो है उसमें वाटर होना चाहिए। और इस इस लिक्विड को हम हफ्ते में एक बार अपने प्लांट को देंगे तो हमें बहुत जल्दी उसमें जो प्लांट जो है ग्रोथ नहीं कर रहे, जिनमें फ्लावरिंग नहीं हो रही, हमें जो है वो फ्लावरिंग देखने को मिलेगी। और ये बटन रोज़ में भी मैंने ये डाला था तो इसमें भी अच्छी फ्लावरिंग देखने को मिल रही है। तो दोस्तों ये चीज़ मैंने की है इसलिए आपके साथ शेयर कर रही हूँ। और इसके साथ ही साथ मैंने इसमें एक बार बनाना पील फर्टिलाइज़र भी डाला है, जो मैंने आपको पहले बताया है, पहली वीडियोस में मैंने आपको शेयर किया है। लेकिन ये जो अनियन पील फर्टिलाइज़र है ये बहुत ही कमाल का है और मैंने इसके यूज़ करने के बाद ही आपके साथ शेयर किया है। तो आशा करती हूँ कि आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, bougainvillea की flowering एंजॉय की होगी आपने। तो thank you friends, thank you for watching.